इससे पिछले वाले वीडियो में आप सबों ने इंडोर गेम के बारे में अध्ययन किया था। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सभी लोग आउटडोर गेम के बारे में अध्ययन करेंगे, यानी कि हमारा जो वीडियो है आज आउटडोर गेम के ऊपर होने वाला है। इस वीडियो के माध्यम से आप किन किन चीज़ों को सीखेंगे, चलिए इस पर एक नज़र डालते हैं। तो सबसे पहले आप जानेंगे कि आउटडोर गेम क्या होता है, इसके बाद आप जानेंगे कि आउटडोर गेम का अर्थ एवं परिभाषा क्या है, साथ ही साथ आप यह भी जानेंगे कि आउटडोर गेम के कुछ प्रमुख उदाहरण कौन कौन से हैं, और अंत में आप यह भी जानेंगे कि आउटडोर गेम की क्या विशेषता है, क्या इसकी खासियत है और आउटडोर गेम के क्या नुकसान भी हो सकते हैं। इन सारी बातों का आप इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट जानकारी को अध्ययन करने वाले हैं। तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel RKR STUDY पे, और इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग आउटडोर गेम के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। ये आउटडोर गेम क्या होता है, इसमें आपको तीन चीज़ देखने को मिल रहा होगा। एक आपको आउट दिख रहा होगा, दूसरा डोर दिख रहा होगा, और तीसरा चीज़ है वो आपका गेम। यानी कि आप लोग इसको ऐसे तोड़िएगा तो एक आउट निकल के आ जाएगा, एक डोर निकल के आ जाएगा, एक आपका गेम निकल के आएगा। आउट का मतलब होता है बाहर, डोर का मतलब दरवाज़ा या फिर घर कह लें, और गेम का मतलब होता है खेल, यानी कि वैसा खेल जो घर के बाहर खेला जाता हो, यानी घर के बाहर का खेल क्या हो जाएगा, ये सारे आपके आउटडोर गेम में आ जाएंगे। यानी कि इसकी परिभाषा की अगर हम बात करें तो हम लोग कह सकते हैं कि वैसा खेल जिसे घर के बाहर यानी खुले मैदान में खेला जाता है उसे आउटडोर गेम कहा जाता है। घर के अंदर खेला गया उसको हम लोग इंडोर गेम कहेंगे, और जो गेम घर के बाहर खेला जाए, किसी मैदान में जाकर के खेला जाए, उसको हम लोग आउटडोर गेम कहते हैं। आउटडोर गेम की अगर हम कुछ उदाहरण की बात करेंगे तो हमारे कुछ प्रमुख उदाहरण इस प्रकार से हैं, जैसे cricket, football, volleyball, hockey, kho kho, kabaddi. ये सारे के सारे जो गेम के प्रकार हैं ना, ये सारे के सारे गेम आपके आउटडोर गेम के उदाहरण हैं, क्योंकि ये सारे के सारे गेम आपको घर में संभव नहीं है इसको खेलना, इसके लिए बाहर आपको खुले मैदान में जाना होगा। जैसे आप क्रिकेट की बात कर लीजिए, यह भी आपको खुले मैदान में खेला जाएगा। आप बात कर लीजिए वॉलीबॉल की, ये भी आपको खुले मैदान में खेलना होता है घर के बाहर। आप बात कर लीजिए यहाँ पर कबड्डी की, यह भी घर के बाहर खेला जाता है। आप बात कर लीजिएगा यहाँ पर फुटबॉल की, यह भी घर के बाहर ग्राउंड में खेला जाता है। तो वैसा गेम जो घर के बाहर खुले मैदान में खेला जाए उसको हम लोग आउटडोर गेम के श्रेणी में रखते हैं, वो उसी का उदाहरण होता है। चलिए अब हम लोग कुछ यहाँ पर बात करते हैं कि आउटडोर गेम की कुछ विशेषताएं कौन-कौन सी हैं प्रमुख, और इससे क्या हमें नुकसान हो सकती है। इन सारे बातों पर हम लोग चलिए यहाँ पर एक नज़र डालते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है ये कि आउटडोर गेम फिटनेस के लिए काफ़ी प्रभावशाली होता है। क्योंकि आउटडोर गेम में आप देखिएगा कि इसके जो खिलाड़ी होते हैं वो ज़्यादातर दौड़ते भागते आपको नज़र आएंगे, और दौड़ना भागना हमारे फिटनेस के लिए महत्वपूर्ण होता है। इसीलिए आउटडोर गेम फिटनेस को बनाए रखने के लिए यहाँ पर प्रभावशाली साबित होता है। दूसरा जो इसका एग्जाम्पल है कि इसके लिए एग्जाम्पल बोले तो मतलब इसका जो विशेषता है वो ये है कि इसके लिए ज़्यादा जगह की आवश्यकता होती है, यानी आउटडोर गेम जो है इसको खेलने के लिए आपको ज़्यादा जगह की आवश्यकता होगी और घर के बाहर इसको खेला जाएगा। ठीक है, इस प्रकार के गेम में चोट लगने की ज़्यादा संभावना होती है। जैसे आप अक्सर क्रिकेट में, फुटबॉल में देखते हैं खिलाड़ी गिर जाते हैं, आपस में टकरा जाते हैं, जिससे उन्हें चोट लग जाती है। तो आउटडोर गेम में चोट लगने की ज़्यादा संभावना होती है। ये इस गेम की कहे तो एक नकारात्मक पॉइंट भी है, नुकसान वाले पक्ष भी हैं। ठीक है, इस प्रकार के खेल जो होते हैं ये मौसम से प्रभावित होते हैं। जैसे कि अगर बारिश हो गई तो फिर घर से बाहर खेला जा रहा है, इसलिए मैदान में बारिश आ जाती है, बारिश के समय भी नहीं खेला जाएगा। अगर ज़्यादा बारिश हो गई फिर भी खेल बाधित होता है। अक्सर आप देखेंगे कि क्रिकेट मैच में ये बताया जाता है कि बारिश की वजह से फ़लाने और फ़लाने देश के बीच जो मैच थी वो रद्द कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि बारिश की वजह से हमारा आउटडोर गेम प्रभावित होता है। ठीक है, आउटडोर गेम को भी आप अपना करियर के रूप में चुन सकते हैं। जैसे फुटबॉल है, क्रिकेट है, वॉलीबॉल है, ये खो खो है, कबड्डी है, ये सबको भी आप अपना करियर के रूप में चुन सकते हैं। इसमें अगर आप अच्छा प्रदर्शित करते हैं तो ये आपका करियर बन जाएगा। जैसे कि क्रिकेट में देख लीजिए एम एस धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा, सचिन तेंदुलकर जैसे बड़े बड़े नाम आपको देखने को मिलते हैं। तो इनका करियर ही क्रिकेट था। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने क्रिकेट को ही करियर बनाया और जिस क्रिकेट को करियर बनाया ना वह एक आउटडोर गेम का एग्जाम्पल था, उदाहरण है, ठीक है, प्रकार है। इस तरह से ये आपके महत्वपूर्ण पॉइंट सबके ऊपर हमने चर्चा किया आउटडोर गेम्स रिलेटेड। उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी मददफुल रहेंगे, आपको यहाँ से काफ़ी चीज़ सीखने को मिले होंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार आप हमारे चैनल के वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन को प्रेस इसलिए कर लीजिएगा क्योंकि इस तरह के रोचक, महत्वपूर्ण और उपयोगी वीडियो मैं जब कभी भी अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल आर के स्टडी को। धन्यवाद।